हेलो एवरीवन, आज हम लोग udisepluse portal पर स्टूडेंट्स को कैसे प्रमोट करेंगे, एक क्लास से दूसरे क्लास में कैसे प्रमोट करेंगे, इसके बारे में जानेंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले गूगल पर udisepluse type करते हैं। udisepluse type करने पर जब हम क्लिक करते हैं तो कई इसके रिजल्ट आ जाते हैं। इस रिजल्ट में यहाँ पर दिया हुआ है लिंक udisepluse, इस पर क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने पर एक नया इंटरफेस ओपन होता है जिसमें बहुत सारे मेनू दिए गए हैं। इस मेनू में हम लोग लॉगिंग फॉर ऑल मॉड्यूल पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने पर लॉगिंग फॉर ऑल मॉड्यूल पर क्लिक करने पर यहाँ पर एक नया इंटरफेस आता है जिसमें दिया है udisepluse login, udisepluse login year 2023-24। इसमें पहला option login for school directory oblique user management है। इसको हम लोग लॉगिन बटन पर क्लिक करके लॉगिन कर सकते हैं। दूसरा इसमें है प्रोफाइल एंड रिपोर्ट, इसको भी हम लोग लॉगिन कर सकते हैं। इसमें तीसरा ऑप्शन टीचर मॉड्यूल, जिसको हम लोग लॉगिन कर सकते हैं। टीचर के बारे में कोई भी करेक्शन करना है, यदि कोई टीचर रिटायर हो गया है तो नाम को हटा सकते हैं या किसी का हम नाम इसमें ऐड कर सकते हैं, इसको लॉगिन कर सकते हैं। इसके बाद स्टूडेंट मॉड्यूल, स्टूडेंट मॉड्यूल का यूज हम लोग कर सकते हैं। स्टूडेंट मॉड्यूल के बाद रिपोर्ट मॉड्यूल है, इसको भी हम लोग लॉगिन कर सकते हैं। अब हम लोग स्टूडेंट मॉड्यूल का प्रयोग करेंगे। स्टूडेंट मॉड्यूल में जाएंगे, स्टूडेंट मॉड्यूल पर क्लिक करेंगे। स्टूडेंट मॉड्यूल पर एक लिस्ट है जिसमें सभी स्टेट का नाम दिया गया है। इसमें मैं कोई भी स्टेट सेलेक्ट कर रहा हूँ, जैसे यहाँ पर मैंने यूपी सेलेक्ट कर लिया और गो पर क्लिक कर दिया। यूपी पर सेलेक्ट करके गो पर क्लिक करने पर एक नया इंटरफेस आ रहा है जिसमें दो ऑप्शन दिए गए हैं, जिसमें दिया हो गया है ईयर 2020-24, 23-24, 22-23, ये पिछले साल वाला है, ये करंट वाला है 22-23 और 23-24 जो है करंट ईयर है। इस पर हम लोग क्लिक करते हैं। देखिए यहाँ पर स्कूल का डिटेल आ गया है। अब हम लोग यहाँ पर लेफ़्ट साइड में देखते हैं कई ऑप्शन हैं, school dashboard, school profile, list of all students, इसके बाद यहाँ पर दिया हुआ है section management, progression activity, transfer certificate module और डुप्लीकेट रिकॉर्ड 2023-24। यहाँ पर ये सब ऑप्शन दिए गए हैं। प्रोग्रेशन एक्टिविटी पर क्लिक करते हैं। प्रोग्रेशन एक्टिविटी पर क्लिक करने पर तीन ऑप्शन दिखाई देते हैं, जिसमें पहला है प्रोग्रेशन मॉड्यूल, जिसमें go, view summary, finalise progression पाया जाता है। दूसरा ऑप्शन है इंपोर्ट मॉड्यूल, जिसमें गो और व्यू समरी पाया जाता है। इसके साथ ही तीसरा है ड्रॉप बॉक्स एंड और इनएक्टिव स्टूडेंट लिस्ट, इसमें ड्रॉप बॉक्स और इनएक्टिव स्टूडेंट लिस्ट पाई जाती है। हम पहले वाले ऑप्शन पर जाते हैं, इस पर हम लोग क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने पर यहाँ पर list of student eligible for promotion year जो दिया हुआ है 22-23 से 23-24 में प्रमोट करने के लिए जो एलिजिबल हैं उनके लिए यहाँ पर ऑप्शन बनाया गया है। यहाँ पर हम लोग सबसे पहले देखते हैं कितना इसमें देखिए क्लास दिखाई दे रहा है, कई क्लास यहाँ पर शो हो रहे हैं। जो क्लास हमको लेना है वो क्लास हम लोग ले सकते हैं। इसके बाद सेक्शन दिखाई दे रहा है, जो भी सेक्शन इसमें देगा वो हम लोग सेक्शन ओपन करेंगे। जैसे मैं जो है क्लास नाइन को ओपन करने जा रहा हूँ, क्लास नाइन्थ में और सेक्शन ए को मैं ओपन करूँगा। तो यहाँ से हम लोग क्लास नाइन सेलेक्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर हम लोग जो भी एलिजिबल स्टूडेंट है उसके लिए, इसके बाद यहाँ पर सेक्शन ए करते हैं। इसके बाद यहाँ गो बटन पर, जो गो बटन साइड में बना हुआ है, इस पर हम लोग क्लिक करते हैं। गो पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर पूरा डिटेल शो होगा। मैंने ग्लो पर क्लिक कर दिया है। अब देखिए यहाँ पर एक पॉइंट दिखाई दे रहा है, heading student list for promotion class दिया हुआ है और सेक्शन दिया हुआ है। स्टूडेंट लिस्ट फॉर प्रमोशन यहाँ पर लिखा हुआ है। और इसमें सबसे पहला जो कॉलम है उसमें क्या है ये देखते हैं। देखिए सबसे पहले कॉलम में क्या लिखा गया है। सबसे पहले कॉलम में लिखा हुआ है स्टूडेंट कोड, स्टूडेंट कोड।
स्टूडेंट कोड या स्टूडेंट pen, यानी स्टूडेंट का परमानेंट एजुकेशन नंबर। दूसरा यहाँ पर कॉलम है student basic details, student basic details. इसके बाद है progression status, progression status, progression status के बाद यहाँ पर दिया है मार्क परसेंटेज, जो पिछले साल का जो मार्क है उसका परसेंटेज यहाँ पर दिया है। Number of days school attempt, number of कितने दिन बच्चा स्कूल गया है इसके बारे में यहाँ पर भरना है। इसके बाद स्कूलिंग स्टेटस, स्कूलिंग स्टेटस के बारे में हम लोग सेलेक्ट करेंगे क्या है उसका स्टेटस। इसके बाद क्लो class and section to be promoted, किस क्लास और क्या सेक्शन है किसमें प्रमोट किया जा रहा है ये सब देखेंगे। इसके बाद स्टेटस, स्टेटस के बाद यहाँ पर एक्शन दिया गया है, एक्शन यहाँ पर कॉलम है लास्ट। देखिए यहाँ पर पूरा डिटेल है, एक बच्चे का पूरा डिटेल। जैसे यहाँ पर परमानेंट एजुकेशन नंबर दिया गया है। इसके बाद दूसरे कॉलम में स्टूडेंट नेम ये दिया गया है। यहाँ पर परमानेंट नंबर के बाद दूसरे कॉलम में स्टूडेंट नेम दिया गया है स्टूडेंट के बारे में। अब हम प्रोग्रेशन स्टेटस वाले कॉलम में जाते हैं। इस पर हम लोग सेलेक्ट पर क्लिक करते हैं। देखिए यहाँ पर ऑप्शन दिखाया जा रहा है। सबसे पहला ऑप्शन यहाँ पर है प्रमोट, प्रमोटेड। इसके बाद दूसरा है नॉट पास, जो पास नहीं है उसके बारे में। इसके बाद प्रमोटेड विदाउट एग्जामिनेशन, यानी बिना एग्जामिनेशन के ही यदि उसको प्रमोट कर दिया गया है, प्रमोटेड विदाउट एग्जामिनेशन ऑप्शन दिया गया है। इसके बाद डिसकंटिन्यूअस, यानी डिसकंटिन्यू है, बिफोर एग्जामिनेशन के पहले ही डिसकंटिन्यू हो गया है। और लास्ट में यहाँ पर दिया गया है रिपीटर, यानी दोबारा उसी क्लास में अगर बच्चा बढ़ रहा है या स्टूडेंट है उसी क्लास में, तब हम उस ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, नहीं तो ऊपर से किसी भी ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर हम लोग परसेंटेज, परसेंटेज ऑफ मार्क यहाँ पर फिल कर सकते हैं। इसके बाद अगले कॉलम में हम अटेंडेंस इसमें फिल करेंगे। स्टूडेंट साल में जितने दिन आया हुआ है उसका यहाँ पर हम लोग एंट्री कर सकते हैं। आप, आप अपने अनुसार इसको कर सकते हैं। इसके बाद अगले कॉलम में स्कूल स्टेटस वाले कॉलम में स्टडी इन सेम स्कूल और लेफ्ट स्कूल विद टीसी या विदाउट टीसी, ये दो ऑप्शन दिए गए हैं। इसमें से हम लोग सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद सेक्शन को सेलेक्ट करेंगे। सेक्शन को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर अपडेट ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। एक बच्चे का अपडेट हो जाएगा, फिर दूसरे बच्चे का हम लोग करेंगे।
इसी तरह पूरे पेज को करने के बाद यहाँ पर नीचे एक फाइनलाइज बटन दिया गया है। इस फाइनलाइज बटन पर क्लिक करके हम स्टूडेंट को प्रमोट कर सकते हैं। पिछले क्लास से जो करंट क्लास चल रही है उसमें हम लोग उसके नाम को प्रमोट कर सकते हैं और कि सभी विद्यार्थियों को एक क्लास से दूसरे क्लास में ले जा सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही। Thank you.